नमस्कार, स्वागत है आपका न्यूज लाइव आप देख रहे हैं और मैं हूँ दीपक डोभाल और बुलेटिन की शुरुआत हम कर रहे हैं गणतंत्र दिवस के मौके पर किसानों की Tractor Rally की, जो आज हिंसक हो गई। गणतंत्र दिवस के मौके पर देश लोकतंत्र का जश्न मना रहा है, लेकिन कृषि कानूनों का विरोध कर रहे किसानों ने आज लाल किले पर जमकर हंगामा भी किया। प्रदर्शनकारियों ने लाल किले पर उस जगह किसान संगठन का झंडा फहरा दिया जहाँ 15 अगस्त को प्रधानमंत्री तिरंगा फहराते हैं। इसके बाद पुलिस ने लाल किले के आसपास जमा किसानों पर लाठीचार्ज किया। किसानों को लाल किले से बाहर निकालने की कोशिश की जा रही है। फिलहाल तनाव बढ़ता देख Singhu border, Ghazipur border, Tikri border, Mukarba चौक और नांगलोई में इंटरनेट सेवा को आज रात 12 बजे तक बंद कर दिया गया है। आपको बता दें कि राजधानी में Tractor Rally के दौरान किसान जगह-जगह पुलिस से भिड़ते दिखाई दिए। जगह-जगह ये झड़पें जो थी वो हिंसक भी हो गई, प्रदर्शन उग्र हो गया और उसके बाद किसानों ने लाल किले पर पहुंचकर लाल किले में तिरंगे वाली जगह पर झंडा फहरा दिया। तो Singhu border, Ghazipur border, Tikri border, Mukarba चौक आ गया है। गृह मंत्रालय के आदेश के बाद ये कदम उठाया गया है। मेरे सहयोगी समीर दीक्षित इस वक्त मेरे साथ जुड़ चुके हैं, उनसे हम ताजा हाल लेते हैं। समीर, फिलहाल स्थिति कैसी है? क्या पुलिस आ, किसानों का जो प्रदर्शन है जो हिंसक हो गया उस पर कोई काबू पा पाई है?
बिल्कुल, सबसे पहले ये बात है कि दिन भर में जिस तरीके की अप्रिय घटनाएँ और जिस तरीके की तस्वीर पूरे देश ने देखी वो काफी दुखद थी। लेकिन इस वक्त अभी हम मौजूद हैं दिल्ली नोएडा बॉर्डर पे। ये जो रास्ता है ये नोएडा ग्रेटर नोएडा को जोड़ता है, लेकिन दिन के वक्त यहाँ पर दोनों ही तरफ के रास्ते किसानों ने बंद कर दिए थे। यहाँ पर मोर्चाबंदी कर दी थी और Tractor Rally निकालने लगे थे। लेकिन अभी थोड़े ही देर पहले यहाँ पर पुलिस के आला अधिकारी तमाम बातचीत करके एक तरफ का रास्ता कम से कम खुलवाया है और कोशिश ये की है कि कम से कम जो आम लोगों की आवाजाही है उसको सुचारू रूप से जारी रखा जाए। जबकि जैसे पहले था 26 तारीख से पहले जिस तरीके से केवल एक तरफ का रास्ता यानी कि नोएडा से दिल्ली तरफ के जाने के रास्ते में जो किसान बैठे थे वही तस्वीर बनी रहे, उसको पूरा कर पाने में पुलिस काफी हद तक सफल हो पाई है। यहाँ पे लगातार law and order situation maintain किए हुए है, लेकिन ये तस्वीर केवल एक बॉर्डर की है। Singhu border, Tikri border, Ghazipur border, वहाँ पर बहुत बुरे हालात बन गए दिन भर में। यही वजह है कि एहतियातन इंटरनेट सेवाओं को बंद कर दिया गया है। अभी भी इंटरनेट सेवाएँ उन इलाकों में बंद हैं और पुलिस की कोशिश ये है कि वहां पर किसी भी तरीके की अफवाहों पर रोकथाम किया जाए, उसको रोका जाए। इसके साथ ही लाल किले पे जो आज सबसे बुरी तस्वीर थी कि देश के झंडे को उतार करके दूसरा झंडा जो फहराया गया, उसमें कम से कम यह है कि पुलिस को हल्का फुल्का बल प्रयोग करके वापस देश के झंडे को फहराया है और वहां पर मौजूद किसानों को और किसानों की आड़ में जो तमाम लोग वहां पर मौजूद थे उनको वहां से हटा दिया गया है। लेकिन अभी भी एक बार दोबारा मैं इन तस्वीरों के जरिए आपको बताना चाहूंगा प्रशांत कि लगातार पुलिस के अधिकारी यहां पर किसानों से और उनके प्रतिनिधियों से बातचीत के जरिए ये सुनिश्चित करना चाह रहे हैं कि किसी भी तरीके से लॉ एंड ऑर्डर यहाँ पर ना बिगड़े और जो तस्वीरें अन्य बॉर्डर पर इलाकों पर देखी गई है, विशेषकर आईटीओ का जिक्र करें गाजीपुर या टिकरी बॉर्डर पे, वो तस्वीर कम से कम दिल्ली नोएडा बॉर्डर पर नजर ना आए। और यही वजह है कि लगातार बातचीत का दौर जारी है। अभी ये बताया जा रहा है कि पांच बजे तक की परमिशन थी किसानों के tractor rally को कि पांच बजे के बाद उनको तय रूट पर ट्रैक्टर निकालने के बाद वापस दिल्ली से बाहर निकल जाना है। अभी भी ऐसा संभावनाएं बहुत कम नजर आ रही हैं कि पांच बजे तक जितना भी ट्रैक्टर दिल्ली में दाखिल हुआ है वो सब ट्रैक्टर वापस चला जाए, इसकी संभावनाएं बहुत कम है। हालांकि अब delhi police कोशिश ये कर रही है कि चाहे वो समझा बुझा करके हो या मामूली बल प्रयोग करके, लेकिन अब इस पूरे प्रकरण को काबू में लाया जाए। फिलहाल यही स्थिति कमोबेश बनी हुई है, लेकिन लगातार कोशिश यही कि कहीं पर भी जो हिंसक घटनाएं दिन के समय में देखी गई हैं उस पर काबू पाया जाए और शाम तक कम से कम सभी को वापस बॉर्डर की तरफ भेज दिया जाए। अब बात ये रही कि आखिर जिम्मेदारी कौन लेगा।
बिल्कुल
सबसे बड़ा सवाल ये कि जो तस्वीर दिन भर में देखी गई उसकी जिम्मेदारी आखिर कौन लेगा।
समीर, बिल्कुल मैं इसी सवाल पर आऊंगा।
हालांकि इस पे आप लगातार देखेंगे।
इस बीच दो बड़े बयान आए हैं। delhi police की ओर से एक ऑफिशियल बयान अब से कुछ देर पहले आया है जिसमें कहा जा रहा है कि गाजीपुर बॉर्डर पर दो वरिष्ठ पुलिस अधिकारी, एडिशनल डीसीपी ईस्ट मंजीत और एक प्रोबेशनर आईपीएस ऑफिसर, इन दोनों लोगों को इंजरीज आई हैं। ये लोग फार्मर्स को रोक रहे थे जब वो बैरिकेड्स तोड़ रहे थे। ये delhi police की ओर से अभी एक आधिकारिक बयान आया है। इसके अलावा एक और बयान आया है संयुक्त किसान मोर्चा की ओर से। उनका साफ तौर पर कहना है कि आज जो पार्टिसिपेशन हुआ है किसानों का, उसके लिए वो तहे दिल से किसानों का शुक्रिया अदा करते हैं। लेकिन इसके साथ साथ संयुक्त किसान मोर्चा ने आ, कंडेम भी किया है, खेद भी प्रकट किया है जो अनडिजायरेबल और अनएक्सेप्टेबल इवेंट्स हुए हैं। ये एक तरह से इस पूरे प्रकरण से संयुक्त किसान मोर्चा खुद को अलग कर रहा है। किस रैली को सफल बनाने के लिए किसानों का धन्यवाद भी दे रहा है संयुक्त किसान मोर्चा, लेकिन जो कुछ आ, अनहोनी हुई है, जो अवांछित घटनाक्रम जो हुआ है, उससे संयुक्त किसान मोर्चा खुद को अलग भी कर रहा है। मेरे सहयोगी आ, आ, समीर मेरे साथ लगातार बने हुए हैं। संयुक्त किसान मोर्चा की ओर से यह बयान आया है समीर, और एक तरह से खुद को अलग करने की कोशिश की जा रही है। क्या यह सफाई आ, काफी होगी या फिर कि किसी ना किसी को तो जिम्मेदारी सामने आकर लेनी ही होगी, क्योंकि वादा तो शांतिपूर्ण प्रदर्शन का था।
बिल्कुल ये बात सही है कि आप भले ही शाम तक आते आते अपने आप को इस तमाम अप्रिय घटनाओं से खुद को किनारा कर लें और और चाहे आप ये कहें कि इसमें बाहरी तत्व शामिल थे, लेकिन इसका अंदेशा लगातार जताया जाता रहा है, क्योंकि delhi police के साथ में तकरीबन छह या सात बार किसान नेताओं की बैठक हुई थी, उसमें बार बार इसी बात को लेकर के पेंच फंसा था कि रूट क्या होगा, कितने ट्रैक्टर निकाले जाएंगे, ट्रैक्टर में कितने लोग बैठेंगे, कितने से कितने बजे तक ये तय किया जाएगा। इसको लेकर के लगातार delhi police एक डेकोरम, एक डिसिप्लिन मेंटेन करने के लिए किसान नेताओं के साथ बातचीत कर रही थी। लेकिन अगर आपको याद हो तो लगातार राकेश टिकैत और अन्य किसान नेताओं की तरफ से ऐसे बयान आते रहे जो आ, मामले को काफी उकसा रहे थे और माहौल को तनावपूर्ण बना रहे थे। लगातार आप अगर इन तस्वीरों को और पूरे रूट को, जिस रूट पर ये kisan tractor rally निकली है, अगर आप इसका विश्लेषण करेंगे आप ये समझेंगे कि ये सब कुछ सुनियोजित जैसा ही था। बाकायदा लाल किले तक जाना, लाल किले से कुछ ट्रैक्टर आ, आ, इंडिया गेट की तरफ उसका रुख होना और लाल किले के बाद में कुछ ट्रैक्टर का वापस दिल्ली के बाहर जाना, ये माना जा रहा था कि जो रूट इन्होंने पहले से तय किया हुआ है उसी रूट को इन्होंने अपनाया। और जब पुलिस ने इसको रोकने के लिए और जब जो पहले से तय कार्यक्रम था उसमें जब फेरबदल जैसे ही शुरू हुआ, उसी के बाद आपने देखा कि किसानों के तरफ से जो लोग भी, जो ट्रैक्टर के जरिए हो, तलवार के जरिए हो, जो भी आपने ये झड़प की तस्वीरें देखी, ये उसका नतीजा रहा है। लेकिन ये साफ था कि ये रूट पहले से लगभग लगभग तय किया हुआ था। अभी अगर आप एक चीज और देखें तो कुछ राजनीतिक पार्टियों की तरफ से लगातार जो ट्वीट हो रहे हैं वो इस बात को कोशिश कर रहे हैं कि इसका पूरा का पूरा ठीकरा असामाजिक तत्व के नाम पर फोड़ दिया जाए और इस बात को कहीं ना कहीं इस, इसकी तरफ मोड़ दिया जाए कि सरकार चूंकि सुन नहीं रही थी लिहाजा ये सब कुछ हुआ।
जी।
लेकिन इसमें आपको ये समझना होगा कि जब तक साठ दिन तक अगर बातचीत की बात रही, साठ दिन तक अगर शांतिपूर्ण ये मामला चलता रहा तो ऐसी नौबत क्यों है कि जब देश की आन बान शान छब्बीस जनवरी को गणतंत्र दिवस का जश्न पूरे देश भर में मनाया जा रहा था, तब कम से कम इस तरह।
बिल्कुल। बिल्कुल, ये वो सवाल हैं जिनका जवाब किसान नेताओं को आखिरकार देना ही होगा, क्योंकि वादा था शांतिपूर्ण प्रदर्शन का, लेकिन जो झड़पें हुई हैं, जो हिंसा हुई है प्रदर्शन के दौरान, उसकी जवाबदेही आखिर कौन लेगा। ये बहुत आसान है अपने आप को इस पूरे अप्रिय घटनाक्रम से खुद को अलग कर देना, लेकिन जिम्मेदारी किसी न किसी को लेनी होगी। देखना यह होगा कि और ज्यादा क्लैरिटी के साथ किसान नेता किस तरह से सामने आते हैं, किस तरह से मीडिया को फेस करते हैं। बहरहाल बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस तमाम जानकारी के लिए समीर दीक्षित। आप नजर बनाए रखें, लौटेंगे आप तक।